नमस्कार दोस्तों, welcome to financeshala। आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि अगर आपको lumpsum निवेश करना है तो कौन सा म्यूचुअल फंड आपके लिए सही रहने वाला है। तो आइए जानते हैं। मैंने एक बहुत अच्छा म्यूचुअल फंड आपके लिए ढूंढा है जो आपकी lumpsum निवेश के लिए बहुत ही अच्छा साबित रह सकता है। तो चलते हैं फंड के नाम की तरफ। तो फंड का नाम जो है वो है, तो आप देख सकते हैं कि जो फंड का नाम रहेगा वो है S B I blue chip fund. अब नाम में ही लिखा है कि ये फंड किस टाइप का है। ये जो फंड है ये आपको लार्ज कैप टाइप का, लार्ज कैप टाइप का म्यूचुअल फंड रहने वाला है। अब लार्ज कैप कैसा म्यूचुअल फंड होता है, जहाँ रिस्क मिड कैप और स्मॉल कैप mutualfunds की अगर बात करें तो उससे तो कम रहता है, मगर एफडी से थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो अगर आप mutualfunds में निवेश करने का सोच रहे हैं और lumpsum पैसे हैं आपके पास तो ये तरीका बहुत सही रहने वाला है। आइए जानते हैं थोड़ी और details about the mutual fund. Fund के साइज़ के बारे में बात करें तो फंड का साइज़ है four three three five five crore. काफ़ी बड़ा ए यू एम है इस म्यूचुअल फंड का, है ना। तो आप देख सकते हैं काफ़ी लोगों ने मतलब इसमें निवेश किया हुआ है। होल्डिंग्स की बात करें कि जो ये म्यूचुअल फंड है इसका नेचर कैसा है, कितना लार्ज, कितना मीडियम, कितना स्मॉल, क्योंकि हर म्यूचुअल फंड में एक मिक्सचर होता है, एक टाइप के शेयर्स नहीं रहेंगे। तो लार्ज कैप की बात करें तो 80.89% इन्वेस्टमेंट हुई है इस म्यूचुअल फंड में। मिड कैप की बात करें तो 14.75% इन्वेस्टमेंट रही है इस म्यूचुअल फंड की तरफ से। और स्मॉल कैप की बात करें तो बिल्कुल भी निवेश नहीं है, है ना। इसका मतलब ये है कि इस म्यूचुअल फंड का, S B I blue chip fund का कोई भी निवेश स्मॉल कैप में नहीं है, क्योंकि इसका बिल्कुल एम नहीं है कि आपका पैसा थोड़ा भी टूटे, इसका पूरा का पूरा एम यही है कि आपका पैसा सेफली मार्केट में बढ़े, इसीलिए मोस्टली लार्ज कैप की तरफ गया है, थोड़ा सा मिड कैप की तरफ गया है ताकि ग्रोथ भी अच्छी मिले फ्यूचर में, और स्मॉल कैप में कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं है। अब हम जानते हैं इस स्टॉक के सी ए जी आर्स, क्योंकि बातें तो बहुत हो गई कि इतना सारा पैसा इसमें लगा, इतने सारे लोगों का निवेश है, लार्ज मीडियम स्मॉल में इतना इतना परसेंटेज डाला हुआ है, मगर ये फंड कर क्या रहा है, कितने परसेंटेज हमें रिटर्न्स कमा के दे रहा है। तो इसमें जो ओवरऑल रिटर्न्स बने हैं पिछले दस सालों में वो है फिफ्टीन परसेंट के। फिफ्टीन परसेंट का सी ए जी आर ग्रोथ है पिछले दस साल का इस म्यूचुअल फंड में। आ, अब इसके म्यूचुअल फंड की जितनी भी आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि नंबर्स, फैक्ट्स, ये सब मैंने आपको दे दिए, मगर एक एग्जाम्पल की हेल्प से अगर समझाऊंगी तो और बेहतर समझ में आएगा कि आपने कितना पैसा लगाया और वो कितना बढ़ के हो जाएगा। तो अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, अगर आपने lumpsum पाँच लाख रुपए का निवेश किया है और आपके अगर रिटर्न्स ये पंद्रह परसेंट के हिसाब से हमें देता है और ड्यूरेशन यानी कि समय, समय आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। अगर आप इसको हम बीस साल ले लेते हैं, बीस साल मेरे ख्याल से सही रहेगा, है ना। आप अपने उम्र के हिसाब से देख सकते हैं, आपने इसको दस साल के लिए भी रखा हो सकता है, पंद्रह साल के लिए भी रखा हो सकता है। हम बीस साल के लिए लेंगे तो इसमें आपकी वैल्यू जो बन जाएगी, ये मैंने पहले से कैलकुलेशन करके रखी है। आप इसका lumpsum अमाउंट चेंज कर सकते हैं, आप इसके नंबर ऑफ़ ईयर्स चेंज कर सकते हैं कि कितने पैसा आप कितने टाइम के लिए इन्वेस्ट करने वाले हैं, पर रिटर्न्स तो वही की वही रहेंगी। वैल्यू कितना पाँच लाख आपका बन जाएगा, तो वो है एटी वन लैक्स। और अगर हम ये पैसा ट्वेंटी फाइव ईयर्स के लिए लगाएं तो आपका निवेश जो है वो बन जाएगा one point six four C R. यानी कि अगर आप बीस साल के लिए पैसा निवेश करेंगे इस फंड में तो आपके पैसे एटी वन लैक्स बन जाएंगे, और अगर पच्चीस साल के लिए अगर आप ये पैसा लगाएंगे तो one point six four crore C R C G R आपका वैल्यू जो है आपके पैसों की बन जाएंगी फिफ्टीन परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से। um, क्या इससे कोई बेहतर फंड भी है? मैं आपको ये जो सजेशन है ये ब्लू चिप फंड S B I blue chip fund का जो मैंने आपको म्यूचुअल फंड बताया है, ये उन लोगों के लिए है जो अपना पैसा लंबे टाइम के लिए invest करना चाहते हैं, बिल्कुल कम risk के लिए, बिल्कुल कम risk के साथ और अच्छी ग्रोथ चाहते हैं। इससे भी बढ़िया आपको म्यूचुअल फंड मिल जाएंगे जिनकी ग्रोथ ज़्यादा होगी, पर फिर risk भी बहुत ज़्यादा रहेगा। तो आपको डिसाइड करना है कि आप सेफ्टी चाहते हैं या रिस्की। रिस्की भी आपको मैं एक और वीडियो में बता सकती हूँ कि कौन सा म्यूचुअल फंड और भी अच्छे सी ए जी आर कमा के दे सकता है। फिर ये हमारी एस बी आई कंपनी की तरफ से ब्लू चिप फंड है, काफ़ी सेम है, सेफ है, जानी मानी इंडिया की कंपनी है, इससे ज़्यादा सेफ्टी आपको कहीं नहीं मिलेगी। लार्ज कैप इस कंपनी का नेचर है म्यूचुअल फंड का, सारे के सारे पैसे आपके सेफ रहने वाले हैं। अ, अब थोड़ी सी और डिटेल्स अगर मैं आपको बताऊं तो यही रहेंगी कि ये जो फिफ्टीन परसेंट है ये पिछले पाँच टेन इयर्स का रिकॉर्ड है, है ना। हो सकता है कि आपको आगे चल के फिफ्टीन की जगह सेवनटीन परसेंट भी मिल जाए, या हो सकता है पंद्रह की जगह चौदह परसेंट भी मिल जाए, पर मोटा मोटी आपको जो रिटर्न मिलेगी वो पंद्रह परसेंट के अराउंड ही मिलने वाली है। और अगर आप ज़्यादा पैसे डालेंगे तो आपकी रिटर्न इस हिसाब से ज़्यादा बन सकती है। लंबे टाइम के लिए डालेंगे अगेन वैल्यू बढ़ेगी। तो अगर आप अपना टाइम पीरियड एक्सटेंड कर दें या आप अपना lumpsum बढ़ा दें, उस हिसाब से आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं बहुत ही कम risk के साथ। आ, और इस फंड के बारे में मुझे नहीं लगता आपको और कुछ बताने की ज़रूरत है। हमने रिटर्न्स डिस्कस कर लिए हैं, साइज़ डिस्कस कर लिया है, होल्डिंग्स डिस्कस कर लिए हैं, सेफ्टी डिस्कस कर ली है, risk बहुत ही कम है, इसमें risk बहुत ही कम है और जो ग्रोथ है या रिटर्न है वो काफ़ी अच्छे हैं। एग्जाम्पल के थ्रू भी मैंने आपको सब समझा दिया है, इसका कॉम्पोजिशन कैसा है वो भी बता दिया है। और टॉप लीडिंग म्यूचुअल फंड है, ए यू एम भी बहुत अच्छा है। तो अगर आप ऐसी वीडियोस और देखना चाहते हैं तो मैं आपके लिए और भी वीडियोस बना सकती हूँ, जहां आप lumpsum नहीं तो sip करना चाहते हैं, sip नहीं तो lumpsum करना चाहते हैं, डिफरेंट डिफरेंट म्यूचुअल फंड में क्या-क्या ग्रोथ रह सकती है, कितना risk रह सकता है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। और ध्यान रखिए ये एक एजुकेशनल वीडियो है, रिकमेंडेशन किसी भी टाइप की नहीं है। अपनी research करके या अपने financial advisor को पूछ के ही ऐसे mutualfunds में आपको निवेश करना चाहिए। मेरा काम खाली इतना है कि आपको मैं best mutualfunds with best returns for your money लेके आऊँ। Thank you so much for watching. तब तक के लिए बाय।